नमस्कार दोस्तों, पांच राज्यों में चुनाव के नतीजे तीन दिसंबर को आ जाएंगे। तेलंगाना में अभी तीस तारीख को चुनाव है, राजस्थान, एमपी, छत्तीसगढ़ में चुनाव हो चुके हैं और मैं मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में ग्वालियर, मुरैना और दतिया में गया। राजस्थान के पाँच छः सात ज़िलों तक मैं गया और लगातार मेरे वीडियो के ज़रिए आपने देखा सुना, जो भी वहाँ तस्वीर दिखी मैंने दिखाया। लेकिन जब राजस्थान में वोटिंग हो रही थी उसके दो चार दिन दस दिन पहले भी, वोटिंग खत्म हुई उसके बाद भी, और अब नतीजे आने हैं उसके पहले भी, लगातार लोग Twitter पर, कोई Facebook पर, कोई मेरे कमेंट बॉक्स में आकर या कोई फ़ोन करके भी, कम से कम बीसों लोगों ने मुझे फ़ोन किया बीते तीन चार दिनों में, वोटिंग के दिन से लेकर और एक दिन पहले से लेकर और अब तक। सब ये जानना चाह रहे हैं कि राजस्थान में क्या हो रहा है, क्योंकि आप घूम रहे थे वहाँ। लोग जानना चाह रहे हैं एमपी में क्या हो रहा है, क्योंकि आप तीन चार ज़िलों के आसपास आप वीडियो बनाते हुए देखे गए। और सबकी क्यूरियोसिटी यही है कि तीन दिसंबर को जो नतीजे आएंगे उसका कुछ आकलन आप बताइए, क्योंकि बहुत सारे लोग, बहुत सारे पत्रकार, विश्लेषक अपना आकलन बता भी रहे हैं वीडियो की शक्ल में, विश्लेषक बनकर चैनल पर, यूट्यूब पर लगातार बता रहे हैं। तो जाहिर है आप में से बहुत सारे दर्शक हों या जानने वाले हों या चाहने वाले हों, जो भी हो, वो सब ये जानना चाहते हैं कि दरअसल राजस्थान में जहां आप इतने दिन घूम रहे थे, बीस पच्चीस दिन शायद, तो आपका आकलन क्या है। तो पहले तो मैं ये बता दूं कि मैं आकलन करने से बचता हूं, आकलन की घोषणा करने से भी बचता हूं, आकलन का ऐलान करने से भी बचता हूं। बहुत सारे लोग मुझे घेरते हैं कि आप इतना यूपी में घूम रहे थे और यूपी में आपने छः महीने तक, पाँच महीने तक दो हज़ार बाईस चुनाव के पहले लगातार आपने इतना वीडियो बनाया, घुमा, और आप घूमते हुए आपने लगातार बताया कि बीजेपी हार रही है, लेकिन आप गलत साबित हुए। ये ट्रोल करने वाले भी लोग लगातार लिख रहे हैं। ऐसा ही लोग बंगाल चुनाव के समय भी लोग करते थे। तो पहले अपना एक ये पक्ष रख दूं कि ये बताने से पहले कि राजस्थान और इस पर मैं क्या सोच रहा हूँ, यूपी चुनाव में भी मैंने अपने किसी वीडियो में कभी एक बार भी ये नहीं बताया था या ये नहीं दावा किया था या ये घोषित तौर पर कोई ऐलान ऐसा नहीं किया था जैसे अक्सर बहुत सारे लोग करते हैं कि यूपी में बीजेपी हार रही है और फलां पार्टी जीत रही है या समाजवादी पार्टी की सरकार जीत रही बन रही है। मैंने किसी वीडियो में नहीं कहा, लेकिन उसका आज भी लोग इस तरह से उलाहना देकर या ताना देकर या मुझे ट्रोल करने के लिए सब लिखते हैं। और जब नतीजे आए थे यूपी चुनाव के मार्च में, तो मैंने नतीजों के दिन एक वीडियो में, जब फिर मुझे ट्रोलिंग लोग करने लगे, तो मैंने वीडियो में कहा भी कि आप मेरे किसी वीडियो में निकाल दीजिए कि मैंने कहा यूपी में बीजेपी हार रही है और मैंने कहा फला पार्टी की सरकार बन रही है, तो मैं यूट्यूब चैनल बंद कर दूंगा। क्योंकि अगर मैं यूपी में घूम रहा था और घूमते हुए अगर मुझे दिख रहा था कि योगी modi का जोर है, तो मैं उससे उल्टी बात अपने वीडियो में नहीं कहूँगा और कहने से ही बचता हूँ। मैंने कहा मेरा एक तरीका है, मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से बात करता हूँ, पब्लिक से बात करता हूँ, उनका जो भी रुख होता है, चाहे बीजेपी के पक्ष में हो, चाहे कांग्रेस के पक्ष में हो, चाहे उनकी नाराज़गी हो, चाहे उनके मुद्दे हो, चाहे उनकी समस्याएं हो, चाहे कहीं ध्रुवीकरण हो रहा हो, चाहे कहीं सांप्रदायिक माहौल बनाकर वोट को किसी तरह से पोलराइज करने की कोशिश हो रही हो, मैं उन तमाम इलाकों में जाता हूँ। तो ये तो यूपी का है, जो अभी फिर लोग लगातार लिख रहे हैं कि राजस्थान में घूमकर वही कर रहे हैं जो यूपी में किया, तो दरअसल वो नहीं। फिर आया गुजरात का चुनाव। गुजरात के चुनाव के समय भी यही हुआ कि गुजरात के चुनाव में जब मैं गुजरात में गया तो मुझे आ, कहते हैं ना रिटर्न ऑन the wall, मुझे यूपी में हालांकि मैंने कुछ भी अपनी तरफ से कहने से मैं बचा, क्योंकि मेरा काम है पब्लिक की ओपिनियन दिखाना और जो लोग कह रहे हैं वो बताना। जब मैं गुजरात गया तो वहाँ रिटर्न ऑन the wall की तरह था कि बीजेपी अपार बहुमत से गुजरात में जीत रही है। तो जो भी मैंने आठ दस दिन वीडियो में पब्लिक की राय, लोग कह रहे हैं, उनके लिए मुद्दे, हिंदुत्व, ध्रुवीकरण, सनातन, जो भी था वो वीडियो के शक्ल में दिखा। और मेरे ख्याल से फर्स्ट फेज के बाद या उसी समय मैंने सिर्फ ये कहा कि मेरा आकलन ये है, चूँकि वहाँ बहुत क्लियर, बहुत साफ साफ बहुत कुछ दिख रही थी चीज़ें, तो मैंने कहा कि मेरे हिसाब से यहाँ राजस्थान, माफ़ करें गुजरात में, क्योंकि एक पहलू ये चल रहा था कि उस समय बहुत सारे लोग गुजरात में आम आदमी पार्टी की भी सरकार बना रहे थे और कह रहे थे कि आम आदमी पार्टी सरकार बना लेगी। बहुत सारे लोग कांग्रेस की तो कह ही रहे थे, लेकिन सबसे दिलचस्प बात कि आम आदमी पार्टी की भी सरकार बनाने वाले बहुत सारे लोग थे सोशल मीडिया पर। तो जब मैं गुजरात में मैंने जब वीडियो में कहा कि मेरे हिसाब से बीजेपी यहाँ अपार बहुमत से जीत रही है, जो भी, उसकी वजह ये थी क्योंकि वो प्रतिक्रिया में कहा, क्योंकि जहाँ मैं जा रहा हूँ लोग मुझे कह रहे थे कि अच्छा फलां का चैनल नहीं देखते, उन्होंने तो कह दिया आम आदमी पार्टी की सरकार बन रही है, आप क्यों नहीं बोल रहे, ये सब लोग बोलते थे। खैर, तो मैंने वहाँ अपना जो भी एक ऑब्जर्वेशन था वो किया और उसके बाद जो नतीजे आए सामने आए। अब बात राजस्थान की, मैं राजस्थान एमपी कुछ इलाकों में घूमा, मैंने कहा कि बस एक छोटा सा हिस्सा ग्वालियर चंबल संभाग का, और राजस्थान में आ, मेरे ख्याल से सात आठ ज़िले गया, आ, सीट हो सकता है बीस बाईस सीटों तक गया होगा, गया मैं। तो मेरा, चूँकि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं इसलिए मैं अपनी बात कहने से पहले ये सब मैंने थोड़ी भूमिका बनाई, क्योंकि मैं मानता हूँ क्रेडिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर आप एक फॉल्स दावा भी करते हैं या आप नहीं समझ पा रहे हैं तब कुछ बात, दो स्थितियां, एक तो पूरी तरह से आप समझ पा रहे हैं कि हाँ ये तस्वीर बन रही है, ऐसा बहुत सारे पॉलिटिकल ऑब्जर्वर्स हैं, विश्लेषक हैं जो मोटे तौर पर खाका देख पा रहे होते हैं। राजस्थान के बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, वहीं बीस साल से रहे, उनका ज़्यादा अनुमान होगा, उनको सौ सीटों का अनुमान होगा। बहुत सारे पॉलिटिशियन को, लोकल इक्वेशन को, लोकल समीकरण को, नाराज़गी को, स्थानीय उम्मीदवार, उम्मीदवार के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी, किसी मंत्री विधायक के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी या वहाँ जातीय समीकरण, इसको जानने वाले बहुत सारे लोग राजस्थान में होंगे जो 20 साल से रह रहे। 20 साल बनाम 20 दिन बराबर नहीं हो सकता। मैं अगर सिर्फ 20 दिन के लिए गया या 25 दिन के लिए गया, अलग-अलग इलाकों में छिटपुट घूमा, तो मैं कैसे, अ, बाकी बची हुई सीटों पर, 199 सीटों पर राजस्थान में चुनाव हुए, 200 सीटें एक पर नहीं हुआ, अ, तो मैं कैसे 20 सीट 25 सीट जाकर 199 का आकलन नहीं कर सकता। तो मैं इससे बचता हूँ, मैं पहले अपनी बात कहूँ, और इसलिए बचता हूँ कि ये फॉल्स अगर आप दावे करते हैं बिना समझे हुए या बिना पूरे सीट वाइज कैलकुलेशन के, तो उस गलत दावे की एक मियाद होती है और वो मियाद उस दिन ख़त्म हो जाएगी जिस दिन नतीजे आएंगे। जिस दिन वोटिंग हुई, मान लो 25 तारीख को, मैं शाम को कुछ कह दूं कि राजस्थान में, अ, फला की सरकार बन रही है या फला की नहीं बन रही है या फला को इतनी सीटें आ रही है, तो उस कहने का मेरे पास कोई ठोस आधार होना चाहिए कि क्या मैंने, अ, सीट वाइज कुछ कैलकुलेट किया, क्या मैंने ज़िला वाइज कुछ कैलकुलेट किया, क्या एक पैटर्न है, अ, समीकरण का राजस्थान में, जो मैं कहूँगा गुजरात और यूपी में था। अ, यूपी में जब हमने अगस्त में शुरू किया था, 2021 के अगस्त में, चुनाव से 6 महीने पहले, मान लीजिए 7 महीने पहले, कहीं से पश्चिम यूपी से वहाँ शुरू करेंगे, योगी मोदी योगी मोदी अखिलेश, योगी मोदी योगी मोदी अखिलेश, तो आपको लग रहा है कि एक, अ, राज्य का समीकरण योगी मोदी वर्सेस अखिलेश में बन रहा है। और ऑब्वियसली मायावती, लेकिन मायावती की ताकत, अ, चुनावी राजनीति में यूपी में उस, अ, चुनावी नतीजे में कितना उनका वोट कन्वर्ट हुआ ये आप सब लोग जानते हैं। एक सीट बीएसपी जीती, वोट भी काफ़ी, वोट शेयर काफ़ी, 7% वोट शेयर लगभग मायावती का गिरा। तो वहाँ एक दिख रहा था साफ-साफ कि यहाँ योगी मोदी एक बड़ा फैक्टर है, हिंदुत्व फैक्टर है, और जो एक माहौल बनाया गया है हिंदुत्व का, जिसमें हर तरह के रसायन है हिंदुत्व के, वो एक बड़ा फैक्टर है और उससे अखिलेश लड़ रहे थे और जाहिर है उसका जो नतीजा आया आ, आपके सामने है। यही चीज़ गुजरात में साफ-साफ दिख रहा था कि बीजेपी किस तरह से मोदी के नाम पर, मोदी के पिछले जो कार्यकाल थे उसके नाम पर, और हिंदुत्व फैक्टर, चूंकि गुजरात एक प्रयोगशाला भी है, ध्रुवीकरण के गुंजाइश है, गुजरात मॉडल है और उस मॉडल के कई, अ, अध्याय हैं, तो उस आधार पर चीज़ें दिख रही थी। बात राजस्थान की, राजस्थान थोड़ा अलग है, थोड़ा नहीं मैं कहूँगा काफ़ी अलग है। जो मेरा तजुर्बा रहा राजस्थान का, बहुत लोकलाइज इलेक्शन है, बहुत जगह बहुत लोकल इशू बहुत मैटर करते हैं, कई जगह लोकल कैंडिडेट बड़ा मैटर करता है, कई जगह लोकल जातीय समीकरण बहुत मैटर करता है, कई जगह जो लोकल कैंडिडेट है किसी दल विशेष का, चाहे बीजेपी चाहे कांग्रेस, उससे क्या नाराज़गी है, उसका बैकग्राउंड क्या है, पहले उसने उस इलाके में क्या किया या नहीं किया, वो मैटर करता है। कई जगह सरकार ने अच्छा किया ये बोलने वाले लोग हैं, लेकिन वो जो कैंडिडेट है वो कैंडिडेट से लोगों को नाराज़गी है। कई जगह जातीय समीकरण ऐसा है कि दो समान जाति के लोग हैं तो वहाँ जातीय विभाजन है। कई जगह जिस जाति का उम्मीदवार है उसके सामने दूसरी जाति की लामबंदी दूसरे तरह से हो रही। तो लोकलाइज इसलिए बार बार बोल रहा हूँ कि यूपी में जब हमने घूमना शुरू किया था तब कैंडिडेट का नाम अता पता कुछ नहीं था, तब भी लोग योगी मोदी अखिलेश के नाम पर बात करते हुए बात समझ में आ रही थी। यहाँ कैंडिडेट पूरा लिस्ट आने के, पूरी लिस्ट आने के बाद घूमना शुरू किया, क्योंकि पहली दूसरी लिस्ट पर जब मैं जा रहा था किसी इलाके में तो लोग पूछते थे कैंडिडेट का तो नाम आने दो, कैंडिडेट का तो नाम आने दो। और बहुत जगह लोग आ, सरकार या केंद्रीय नेतृत्व या राज्य के नेतृत्व या मुख्यमंत्री से पहले लोकल नाम लेते हैं। प्रशांत बैरवा बैरवा वर्सेस फलां, हरीश चौधरी वर्सेस फलां, अरे मैं तो हरीश चौधरी के साथ हूँ, हरीश चौधरी के खिलाफ हूँ, या मैं तो बुडानिया के साथ हूँ, या मैं तो राठौर के साथ हूँ, मैं तो राठौर को चाहता हूँ या मैं तो बुडानिया को चाहता हूँ, मैं तो डोटासरा को चाहता हूँ या महरिया को चाहता हूँ। ये डोटासरा वर्सेस महरिया, सुभाष महरिया जो कैंडिडेट हैं प्रदेश अध्यक्ष से जिनका मुकाबला है, लक्ष्मणगढ़ की बात करो ऐसे तारानगर, तो बहुत जगह ऐसे मैंने देखा कि लोकल जो उनकी लीडरशिप है, जो उम्मीदवार हैं दो दलों को, उनका जिक्र कर रहे हैं। वैसे ही किसी भी तीसरी पार्टी भी बीच में हनुमान बेनीवाल के उम्मीदवार हैं या आज़ाद समाज पार्टी के उम्मीदवार हैं, उनका जिक्र कर रहे हैं। जैसे धौलपुर में गया तो रितेश शर्मा वहाँ, अब रितेश शर्मा और फलां और कुशवाहा और ये, तो क्या होता है कि आपको समझना पड़ता है कि ये जो लड़ाई है ये स्थानीय स्तर की भी लड़ाई हो गई है। इसमें सिर्फ राज्य का नेतृत्व या केंद्रीय नेतृत्व ही मैटर नहीं करता। तो मैं मैंने देखा कि राजस्थान में अलग अलग इलाकों की तासीर बहुत अलग है, यूपी से तो बहुत अलग है, राजस्थान गुजरात से भी अलग है। दूसरी एक बात जो मुझे ख़ास तौर से राजस्थान में दिखी कि आम तौर पर हर विश्लेषक या कोई भी आदमी रिवाज का जिक्र करता है जो हर पाँच साल में सरकार बदलने का राजस्थान में रिवाज रहा। 2003 में वसुंधरा, फिर उसके बाद 2008 में ashok gehlot, फिर वसुंधरा, फिर ashok gehlot, और अब ashok gehlot के हटने की बारी, रिवाज के हिसाब से लोग ऐसा जिक्र करते हैं। लेकिन अगर हम पाँच साल के काम के बाद, जिसमें दो ढाई साल, तीन साल या ज़्यादा कहें, सचिन वर्सेस ashok gehlot की लड़ाई में बीता, बीच में कोविड भी था, सब कुछ होने के बाद ashok gehlot की सरकार के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी जो दिखना चाहिए था वो मुझे नहीं दिखा ashok gehlot के खिलाफ। मतलब मैं ashok gehlot की बात करूं मुख्यमंत्री के तौर पर, ashok gehlot से व्यक्तिगत नाराज़गी कम दिखी। लोग कैंडिडेट से नाराज़ हो सकते हैं, कोई कांग्रेस का जो मंत्री है सरकार का उससे नाराज़ हैं, अलग अलग इलाकों में अब उन नामों को दोहराने का कोई फ़ायदा नहीं है, कोई विधायक से नाराज़ हैं कि ये क्यों आ गए, इनको तो हटना चाहिए था, या जो समीकरण है उसके मुताबिक लोग नाराज़ हैं, काम नहीं किया, ये सब बोल रहे थे, ये आए नहीं पाँच साल, वोट नहीं मांग। लेकिन ashok gehlot के काम की तारीफ कई बार मैं आठ में से एक दो ऐसे भी मिलते थे जो बीजेपी के समर्थक थे, उनसे मैं पूछता था कि क्या ashok gehlot ने कुछ काम किया कि नहीं, तो उसमें भी लोग मिलते थे, नहीं काम तो किया, चिरंजीवी किया, ये किया, वो किया, जो भी उनके स्कीम का जिक्र किया। लेकिन ashok gehlot से व्यक्तिगत नाराजगी मुझे नहीं दिखी, जो होना चाहिए था पाँच साल के बाद कि मुख्यमंत्री को बदलने का एक माहौल होना चाहिए, वो माहौल था, तभी इक्कीस सीटें मिली थी दो हज़ार तेरह में कांग्रेस को, और वसुंधरा अपार बहुमत से आई। तो एक फैक्टर वो नहीं दिखा। मतलब रिवाज का जिक्र जरूर लोग करते हैं, जैसे कई बार लोग कह रहे हैं कि अब हो गया पाँच साल, रोटी पलट के भी देखना चाहिए, तो पलट के देखना चाहिए क्यों, तो अरे है ना थोड़ा बदल के देखना चाहिए। तो एक मानसिक अवस्था है, बहुत सारे लोग, बहुत सारे वोटर्स लाखों होंगे ऐसे जो लगता है नहीं अब पाँच साल हो गया, अब पाँच साल इधर देखते हैं, बट उसकी उसका कोई ठोस वजह, उसकी ठोस वजह नहीं बता पा रहे थे। तो ये भी मुझे लगा एक ashok gehlot के पक्ष में एक माहौल दिखा। पक्ष में इन द सेंस कि बात वही बहुमत की है, 100 का आंकड़ा कौन पार करता है। छः महीने पहले, चार महीने पहले के सर्वे जिसमें 50-60 सीट भी कांग्रेस को लोग नहीं दे रहे थे या 50 सीट 60 सीट से ज़्यादा नहीं मान रहे थे, मैं ये कहूँगा जोखिम मोल लेकर भी कि कांग्रेस मुझे उतनी कमज़ोर नहीं दिखी। कांग्रेस की तरफ से एकमात्र चेहरे के तौर पर ashok gehlot मजबूती से लड़ते दिखे अपनी योजनाओं के दम पर। तो मैं कई बार कंफ्यूज करता था किसी इलाके में किसी सीट पर स्पेसिफिक, चाहे तारानगर हो, चाहे टोंक की कोई सीट हो, हालांकि टोंक सचिन पायलट का गढ़ है, चाहे नागौर जाकर लगा कुछ जगहों पर, चाहे मुझे भरतपुर अलवा अलवर के किसी इलाके में लगा या कहीं सीकर में मुझे लगा, तो हालांकि मुझे याद नहीं आ रहा टोटल कितने ज़िले गए, शायद 10-12 ज़िले भी हो सकते हैं, मैं 5 7 8 बोला हूँ पहले, लेकिन शायद 10-12 ज़िले होंगे, अभी अचानक जोड़ नहीं पा रहा। तो मुझे लगा कि बहुत जगह लोग ashok gehlot का जिक्र कर रहे थे और चूंकि ashok gehlot की और उसकी योजनाओं का बहुत मुखर होकर जिक्र कर रहे थे कि हम लाना चाहते हैं, बल्कि बल्कि एक दिलचस्प अनुभव हुआ मुझे, और इन्हीं सबसे मैं थोड़ा कन्फ्यूज हूँ। दिलचस्प अनुभव ये हुआ कि मैं जैसे सीकर गया, अब सीकर में आ, मैं गया, आ, वो जो एक इंस्टीट्यूट है कलाम इंस्टीट्यूट, जिस पर आरोप लगा कि कलाम के मालिकों का जो कोचिंग इंस्टीट्यूट है उसके मालिकों का गोविंद डोटासरा जो शिक्षा मंत्री तब थे, जो प्रदेश अध्यक्ष है, उनसे करीबी रिश्ता है और उस रिश्ते को लोग शक की नज़र से देखते हैं और इसलिए मानते हैं कि पर्चा लीक जो हुआ वो एक माफिया तंत्र काम कर रहा था, उस माफिया तंत्र को गोविंद डोटासरा का या सरकार में बैठे लोगों का संरक्षण था। ये जिक्र बहुत हुआ उस तब जब खासतौर से ईडी ने छापे मारे गोविंद डोटासरा के घर पर और कलाम भी पहुंची। तो ईडी के छापे के बाद मैं शायद दूसरे या तीसरे दिन सीकर गया ये जानने के लिए कि ईडी के छापे के बाद से तो ऐसा माहौल हो जाना चाहिए कि सबको नाराज होना होना चाहिए और लगे कि ये तो पर्चा लीक बहुत बड़ी घटना हो गई। मैं हैरान रह गया कि सीकर में कोचिंग इंस्टीट्यूट के बाहर दो वीडियो मैंने किए, तीस तीस चालीस चालीस बच्चे इंस्टीट्यूट से निकल कर उसी वीडियो में दिख रहे हैं, उसमें से ज़्यादा ज़्यादा मैं कह रहा हूँ एवरेज दस में से सात या आठ भी हो सकता है, वो कह रहे हैं कि नहीं पर्चा लीक तो गुजरात में भी होता है, पर्चा लीक तो यूपी में भी होता है, पर्चा लीक तो हरियाणा में भी होता है, यहीं क्यों ईडी आई? तो इसका मतलब पर्चा लीक को को जनरलाइज करते हुए वो लोग कह रहे थे कि ईडी आई, इसका मतलब सरकार गुजरात मा, माफ करें राजस्थान सरकार को या ashok gehlot को टारगेट करना चाहती है modi सरकार। ये सुनकर मैं थोड़ा हैरान हुआ। मेरे को शुरू में लगा कि ये तो सब भड़क जाएंगे कि हाँ ये तो पर्चा लीक हो रहा है, गलत हो रहा है, सरकार हम बदलना चाहते। वो मुझे दिखा। यही सीकर के एक, मैं एक लाइब्रेरी में गया, सीकर की लाइब्रेरी में, वहाँ भी मुझे दिखा। तो मुझे युवाओं में भी बड़ा मिक्स सा दिखा। मैं जैसे नागौर में मैंने कुछ किसी संस्थान के बाहर जहाँ नर्सिंग की पढ़ाई होती थी और कुछ अलग अलग बीएड वेड की और कुछ लड़कियों से बात की। अब उनमें वो लड़कियां भी उसी तरह की कुछ बात कर रही हैं कि नहीं हम तो चाहते हैं कि ashok gehlot ने अच्छा काम किया, वो आए केंद्र में modi. तो ये जो चीज़ दिखी, इससे मैं, मैं एक ही नतीजे पर पहुंचा, पहुंचता रहा बार बार कि ashok gehlot ने चुनाव तो बहुत मजबूती से लड़ा है, और उस मजबूती से लड़ने की वजह है कि चार महीने पहले या छः महीने पहले या आठ महीने पहले की जो स्थितियां थी, उन स्थितियों से कांग्रेस ने बहुत रिकवर किया है। अब वो कितना रिकवर किया है, यही देखने के लिए हमें उस तीन तारीख के नतीजों का या कहें तो तीस तारीख के एग्जिट पोल का इंतजार करना पड़ेगा। मैं फिर कहूँ, बहुत आसान है तुक्के पर कुछ बात कह देना। मैं भी कह दूँ कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कांग्रेस की सरकार बनेगी, एक सौ बीस सीट आ जाएगी, एक सौ दस आएगी, एक सौ पाँच, ऐसे लोग कह रहे होंगे एक सौ दस सीट, एक सौ बीस सीट, एक सौ तीस सीट बीजेपी की आएगी। कुछ का तुक्का होता है, कुछ अपना जोड़ घटाव भी करते होंगे। मैं उन दोनों में नहीं हूँ, क्योंकि मैं तुक्का मैं लगाना नहीं चाहता हूँ, कभी नहीं तुक्का करता हूँ, और जोड़ घटाव मैं एक सौ निन्यानवे सीट का मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ। जैसा कि मैंने शुरू में कहा, मेरे पास हर सीट के बारे में कोई समीकरण, वहाँ का स्थानीय इशू, वहाँ ना मेरे संवाददाता हैं कि मैं सबसे पूछ करके समझूँ। और अब आपको लगेगा फिर आप बीस पच्चीस दिन घूम के किए क्या, तो मैंने पहले ही कहा कि अलग-अलग इलाके की तासीर, समीकरण, जातीय समीकरण, वहाँ के स्थानीय मुद्दे, इशू किस ढंग से, जैसे मुझे जयपुर में सेंट्रल पार्क में या जवाहर पार्क में या जयपुर शहर में या वोटिंग के दिन हवा महल में या किशन पोल में, वहाँ जो लोग वोटर मिले वो हिंदुत्व की बात कर रहे थे, वो सनातन की बात कर रहे थे, वो हिंदू राष्ट्र की भी बात कर रहे थे, वो हिंदू खतरे में हमें modi जी चाहिए वो बात कर रहे थे। लेकिन गांव में फिर दूसरे तरह के वोटर मिले। तो शहर और अर्बन, मतलब शहर और ग्रामीण में वो फ़र्क भी दिखा। अब ये फ़र्क कितना है, ये फ़र्क किसके पलड़े में कितना वोट डालेगा, ये फिर मैं कहूँगा इसके लिए मैं इंतज़ार करूँगा। एक ही उसके साथ कि बहुत एंटी इनकम्बेंसी मुझे नहीं दिखी। बीजेपी अगर जीतती है तो बीजेपी उस ध्रुवीकरण से एक बिना कुछ ऐसा नैरेटिव कहें कि ashok gehlot के खिलाफ कोई उनके, उनकी नाकामी, उनके खिलाफ कोई बड़े मुद्दे पर नैरेटिव बनाए बगैर फिर उस रिवाज से बीजेपी जीत सकती है। बहुत लोगों को लगता है बदलना चाहिए, या हिंदुत्व वाला फैक्टर क्या उतना डीप रूटेड चला गया कि उनको लगता है कि चलो अब एक बार बीजेपी की सरकार देखें। तो ये कुल मिलाकर बहुत ये कंफ्यूजन की स्थिति मुझे है, वरना मैं आसानी से मैं भी वही कहता। अलग अलग जगह की जातियां वो अलग तरह से रिएक्ट और रिस्पॉन्ड कर रही है। पश्चिमी राजस्थान अलग दिखता है, पूर्वी राजस्थान अलग दिखता है, दक्षिणी राजस्थान अलग दिखता है, शेखावटी का टेम, टेम्परामेंट अलग है। वैसे मारवाड़ और उसमें जो पांच हिस्से में राजस्थान को बांटते हैं, मारवाड़, मेवाड़, हाड़ौती, ढूंढार, शेखावटी और पूर्वी राजस्थान, जिसमें मेरा दुर्भाग्य रहा कि मैं मेवाड़ बिल्कुल नहीं जा पाया, जिसमें आदिवासी पार्टी भी है, जिसमें बीजेपी और कांग्रेस के बीच तीसरा कोण भी कुछ सीटों पर बनता दिख रहा है। और एक मेवाड़ का अपना राजनीतिक इतिहास है, उस इतिहास में कुछ बड़े दिग्गज भी हैं, उसमें गौरव बल्लभ चुनाव में आ गए, सीपी जोशी जो कांग्रेस के बड़े नेता स्पीकर वो भी चुनाव मैदान में, और बीजेपी के भी कुछ चेहरे। वो ऐसे ही जो मारवाड़ का इलाका है, जोधपुर जिसमें है, जिसमें ashok gehlot खुद सरदारपुरा से जोधपुर से चुनाव मैदान में थे, गजेंद्र सिंह शेखावत का इलाका है, वहाँ बहुत सारी सीटों का जिक्र दिल्ली तक होता रहा सोशल मीडिया पर। शिव सीट, रविंद्र भाटी की सीट, पोखरन की सीट, ऐसी बहुत सारे हॉट सीट, ओसियाँ जहाँ से दिव्या मदेरना चुनाव लड़ रही हैं, नागौर की सीट मिर्धा वर्सेस मिर्धा, हरेंद्र मिर्धा वर्सेस जो उनकी मतलब चाचा और भतीजी की लड़ाई ज्योति मिर्धा। तो हालांकि कुछ हिस्सों में गया, मैं सिर्फ नागौर गया, बाकी नहीं गया। तो मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि जगह जगह की तासीर अलग दिखी, तो उसमें मेरे लिए कैलकुलेट करना 20, 25, 22 सीट पर जाकर एक सौ निन्यानवे सीट का थोड़ा मुश्किल था और है, इसलिए मैं किसी नतीजे पर पहुंचने की बजाय मैं भी इंतज़ार करूंगा तीन को क्या होता है। अब अगर राजस्थान के पत्रकारों की बात करें, उन पत्रकारों की जो राजस्थान में है, जयपुर में है, अखबारों के ऊंचे ओहदों पर हैं या अखबारों में चैनलों में काम किया भी पॉलिटिकल एक्सपर्ट के तौर पर आप जिन्हें देखते सुनते हैं, या बहुत सारे जर्नलिस्ट जो मुखर होकर बोलते नहीं हैं लेकिन अपना हिसाब किताब लगाते रहते हैं, उनमें से बहुत सारे लोगों से मैं लगातार बात करता रहा, चुनाव के दौरान भी, वोटिंग के पहले भी, वोटिंग के बाद भी, कल भी, आज भी, समझने के लिए कि उनका आकलन क्या है जो वहाँ बैठे हैं, जो दो सौ में से सत्तर, अस्सी, नब्बे, सवा सौ सीटों के बारे में जानते हैं या उम्मीदवारों के बारे में जानते हैं या समीकरण के बारे में जानते हैं या मुद्दों के बारे में उनको क्या समझ बन रही है, उनकी क्या समझ बन रही है। तो ज़्यादातर पत्रकार जो राजस्थान में, ज़्यादातर मतलब दस में से आठ नौ, उनको लगता है बीजेपी को एज है और उस एज के हिसाब से बीजेपी सौ का आंकड़ा पार करेगी बहुमत का, एक सौ पाँच भी हो सकता है, एक सौ दस भी, एक सौ पंद्रह भी, बल्कि दो तीन जर्नलिस्ट ऐसे भी मिले जिन्होंने कहा एक सौ बीस का आंकड़ा भी बीजेपी पार कर सकती है। उस स्थिति में कांग्रेस सत्तर के आसपास कांग्रेस रह सकती है, सत्तर पचहत्तर, और बीच में पंद्रह बीस पच्चीस निर्दलीय और छोटी पार्टियां बागी उम्मीदवारों की अहमियत रह सकती है या उनकी हैसियत पंद्रह से पच्चीस सीटों के बीच रह सकती है, जो बहुत अहम नंबर है। तो फिर मैं कहूँगा राजस्थान के ज़्यादातर जर्नलिस्ट ये मान रहे हैं कि बीजेपी की सरकार आ रही है। फ़र्क इतना आया कि वो छः महीने पहले उनमें से ज़्यादातर मानते थे कि बीजेपी एक सौ तीस का आंकड़ा पार करेगी, कांग्रेस बहुत पीछे रहेगी। अब उनमें से करीब करीब सभी ये मान रहे हैं कि क्लोज फाइट हुए, क्लोज फाइट इनसे इस सेंस में कि कांग्रेस जितनी ख़राब स्थिति में थी छः आठ महीने पहले, वहाँ से कांग्रेस ने रिकवर किया है। बीजेपी को बहुत ज़्यादा एज दिखता था, बीजेपी उस का फासला और कांग्रेस का थोड़ा कम हुआ, ऐसा राजस्थान के बहुत सारे पत्रकार मानते हैं। अब एक और बात जो इस बीच में जो मैं पीछे भूल गया, एक मुद्दा जो गहलोत सरकार के खिलाफ गया, करप्शन को लेकर बहुत सारे लोग जो स्थानीय स्तर पर या ज़िलों में, गांव में लोग बात ज़रूर कर रहे थे कि सरकार पर करप्शन के आरोप लगे, खास तौर से जब सरकार बची उस बगावत से, उसके बाद मंत्रियों को, विधायकों को छूट दी गई या कुछ मंत्रियों विधायकों को बहुत करप्ट जिनकी छवि बनी, ऐसा भी बहुत जगह लोग मिले कहने वाले। क्या वो मुद्दा भी गहलोत सरकार के लिए मुसीबत बनेगा? क्या वो चेहरे जिन पर करप्शन के दाग लगे चिपके, क्या वो चेहरे इस चुनाव में शिकस्त खाएंगे? इसके लिए मुझे भी इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन जैसा कि मैंने कहा, पत्रकार राजस्थान के मान रहे हैं ज़्यादातर कि बीजेपी को एज है। अब मेरा जो ऑब्जर्वेशन रहा कि मैं इसलिए भी अपने ऑब्जर्वेशन को रिजर्व करता रहा क्योंकि इसमें कोई शक नहीं कि बीजेपी की मशीनरी है, Amit Shah, modi, पोलराइजेशन, हिंदुत्व, लास्ट में आप देखेंगे प्रधानमंत्री modi कन्हैया लाल पर आ गए, कन्हैया लाल का जिक्र करते करते राजेश पायलट का जिक्र करते हुए सचिन पायलट पर आ गए, फिर गुर्जर पर आ गए, फिर कन्हैया लाल का जिक्र बीजेपी ने पूरे नैरेटिव डाउन द लाइन गाँव तक पहुँचाने की कोशिशें की, व्हाट्सएप पर मैसेज आने लगे कि कन्हैया लाल के साथ नाइंसाफी हुई, ध्रुवीकरण की पूरी कोशिशें बीजेपी की तरफ से हुई, सारे बीजेपी के नेता कन्हैया लाल के बाद उनके परिजनों के साथ हुई नाइंसाफी, या उन्हें मुआवजा नहीं मिला या उन्हें नौकरियां नहीं मिली, उसका नैरेटिव अलग-अलग ढंग से बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें कोई शक नहीं कि कन्हैया लाल की जघन्य हत्या हुई, लेकिन उस हत्या को के बाद जो उनके परिजनों के साथ सरकार का रवैया था उसको लेकर बीजेपी लगातार नैरेटिव बनाने की कोशिश करती रहे और ये इसी बात का को तस्दीक करता है कि बीजेपी में बेचैनी थी कि उनकी कोई चाल नहीं चल रही है, इसलिए कन्हैया लाल लेके आए, और या कहें तो बीजेपी आखिर में उसी हथियार उसी हथकंडे पर उतरती है जो उतरी। अब जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं कि राजस्थान में मैंने जितना जितनी जगह देखा, थोड़ी बूंदाबांदी भी हो रही, जितनी जगह देखा कि अशोक गहलोत की योजनाएं गांव-गांव में बीजेपी की पूरी ताकत, बीजेपी के सामने पूरी ताकत से लड़ती दिखी। बहुत सारे गांव में, शहर अलग दिखा, गांव अलग दिखा। शहरों में कई जगह जबरदस्त ध्रुवीकरण, पोलराइजेशन की बात करते हुए लोग दिखे। शहरी मतदाता, उनके पास कोई मुद्दा नहीं था, आते हुए सनातन पर आ रहे थे, वो आते ही कन्हैया लाल का जिक्र कर रहे थे, वो आते ही हिंदू और हिंदुत्व की बात कर रहे थे, वो एक धर्म विशेष के लोगों को टारगेट करने की बात कर रहे थे कि उनके लिए तुष्टिकरण किया गया, अशोक गहलोत की सरकार उनके प्रति नरम थी, और वो मिसालें अपनी अपने एग्जाम्पल देते रहे जिसमें आधी हकीकत आधा फसाना था, इकबाल वर्सेस कन्हैया लाल। अब बात आती है कि अशोक गहलोत, मैं अगर कहूँ जो, इसलिए मैं इंतज़ार कर रहा था कि अशोक गहलोत की योजनाओं को बहुत मजबूती से मैंने लड़ते ऐसे देखा कि चाहे मैं नागौर में ट्रैक्टर पर बैठ के कहीं गया, उसमें 10-12 लोग हर समाज के लोग थे, चाहे मैं जयपुर से बाहर निकलते समय मैं जा रहा था टोंक सांगानेर बस अड्डे पर 25-30 लोग मिल गए जो अलग-अलग दिशा में जा रहे थे, कोई बूंदी जा रहा था, कोई सवाई माधोपुर जा रहा था, कोई टोंक जा रहा था, कोई कहीं और जा रहा था, उन सब से दौसा जा रहा था, उन सब से बात की। उनमें से बहुत सारे लोग मुझे मिले जो अशोक गहलोत की योजनाओं का जिक्र कर रहे थे, चिरंजीवी का, चाहे किसानों के लिए जो हुआ, चाहे अन्नपूर्णा पैकेट हो, चाहे महिलाओं के लिए जो किया, चाहे लैपटॉप दिया, चाहे मोबाइल दिया, ऐसा जिक्र करते हुए लोग मुझे मिले। जब वो मिले तो मुझे लग रहा है इसका मतलब पेनिट्रेशन हुआ है। पोस्टर बैनर में अशोक गहलोत ने Modi style of politics, Modi style of campaign का सहारा लिया, हवारों में फ्लडेड थे, सब जगह पोस्टर बैनर अशोक गहलोत के खूब दिखे। अब बात आती है इन सब के बाद झटका। इन सब के बाद गुज्जर वोट, जिसको लेकर मैंने अपने वीडियो में बहुत बार जिक्र भी किया, मैं गुज्जर बहुल इलाकों में भी गया, इसलिए कि पूर्वी राजस्थान में 36 या 37 सीटें जो भी हैं उसमें 22 सीटें पिछली बार कांग्रेस अगर जीती थी तो उसमें गुर्जर वोट का अहम योगदान था, जो मैं अपने वीडियो में बार बार कहता हूं। सचिन पायलट का प्रभाव था, जो पूर्वी राजस्थान के इलाके हैं, चाहे वो दौसा हो, चाहे दौसा से सटे हुए इलाके हों, अलवर हो, भरतपुर हो, करौली हो, सवाई माधोपुर, इन इलाकों में कई सीटें ऐसी है जहां गुर्जर वोट दस हज़ार से लेकर बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार है और कई जगह गुर्जर वोट एक तरफा जाने पर निर्णायक हो सकता है। दो हज़ार अठारह की बात करेंगे तो मैंने पहले भी वीडियो में शायद बोला, 2018 में 12 सीटें दी थी कांग्रेस ने गुर्जर को और 12 में से 7 उम्मीदवार गुर्जर जीत गए थे 2018 में कांग्रेस के, क्योंकि सचिन की वजह से एक तरफा वोट गुज्जर वोट कांग्रेस को मिला। सबको लग रहा था सचिन मुख्यमंत्री बनेंगे और चेहरा है। लेकिन उसी समय 2018 में बीजेपी ने 10 टिकट दिए गुज्जर उम्मीदवारों को, एक भी नहीं जीता। तो गौर करिए, बीजेपी का गुज्जर उम्मीदवार एक भी नहीं जीता, कांग्रेस का गुज्जर उम्मीदवार 12 में 7 जीता, अगर आंकड़े मुझे याद है तो एक भी नहीं जीता। इसका मतलब गुज्जर वोट गुज्जर उम्मीदवार भी बीजेपी का अगर था उसको भी नहीं दिया, लेकिन गुज्जर वोट न सिर्फ कांग्रेस को दिया बल्कि वहां और जो दूसरे वोटर थे उन्होंने भी दिया, और गुज्जर और बाकी जातियों के कॉम्बिनेशन ने पूर्वी राजस्थान में कांग्रेस को एक बड़ी जीत दिलाई और वहां से तस्वीर बदलने में पूर्वी राजस्थान का योगदान था। इस बार ऐसा होगा क्या? आज ही मैं देख रहा हूं भास्कर में खबर छपी है, आज के दैनिक भास्कर में मुझे दिखी कि गुज्जर वोट को लेकर एक आकलन भास्कर में था, गुज्जर बहुल छियालीस सीटों में से अधिकांश अधिकांश पर तीन फीसदी तक बढ़ा मतदान। पिछली बार बत्तीस सीट कांग्रेस और निर्दलियों ने जीते जो गुज्जर बहुल इलाके हैं। और उसी में है कि पूर्वी राजस्थान के सात जिलों में कुल उनचालीस सीटें हैं, इनमें से पैंतीस सीटों पर कांग्रेस और समर्थक विधायक काबिज रहे। इनमें से पच्चीस कांग्रेस, एक आरएलडी, पाँच बसपा और चार निर्दलीय विजयी रहे। इस बार क्या होगा ये सवाल इसीलिए गुर्जर वोट का जिक्र इन्होंने भी किया है, भास्कर ने भी आज ही की रिपोर्ट है श्यामराज शर्मा की, जिसमें उन्होंने कहा है गुर्जर समाज बहुल्य वाली छियालीस विधानसभा सीटों में से अधिकांश पर इस बार विधानसभा चुनाव में पिछली बार की तुलना में तीन फीसदी तक वोटिंग बढ़ी है। तो इस बढ़ी हुई वोटिंग का क्या मतलब है? क्या बढ़ी हुई वोटिंग इसलिए हुई वोटिंग इसलिए हुई क्योंकि जो स्थानीय विधायक मंत्री थे या किसी एक दल विशेष से लोगों की नाराज़गी थी या बदलना चाहते हैं? क्योंकि एक समीकरण का जिक्र बहुत सारे लोग करते हैं कि जब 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 राजस्थान में वोटिंग ज़्यादा हुई है तो सत्ता में जो पार्टी रही है उसको जब जब हाँ जब जब वोटिंग ज़्यादा रही तो सत्ता में बैठी पार्टी को नुकसान हुआ और विपक्ष को फ़ायदा हुआ। तो इस बार वोटिंग फीसदी राजस्थान में बढ़ा है, रिकॉर्ड तोड़ वोटिंग हुई है। ओवरऑल लगभग पचहत्तर फीसदी, बल्कि बहुत सारी सीटों पर मैं देख रहा हूँ अट्ठासी फीसदी, छियासी फीसदी, सतासी फीसदी, पचासी फीसदी, मतलब ऐसी आ, मेरे ख्याल से तीस पैंतीस सीटें दिख रही है जहां वोट अस्सी फीसदी से लेकर अट्ठासी फीसदी तक वोट हुए। तो इस समीकरण में अगर देखेंगे तो जो भास्कर ने ये भी छापा था जिसमें कि मतदान घटने से, जब पिछली बार मतदान घटने से कांग्रेस ने सरकार बनाई 2018 में, इस बार मतना, मतदान घटने से विपक्षी दलों को फायदा होगा क्या? क्योंकि पहले वसुंधरा हटी, तो मतदान बढ़ने से, माफ़ करिए, मतदान बढ़ने से विपक्षी दलों को फायदा होगा क्या? ये एक आकलन बहुत सारे लोग कर रहे हैं कि मतदान वोटिंग बढ़ी है, इसका मतलब विपक्ष, मतलब आज की तारीख में बीजेपी जो विपक्ष है उसको फायदा हो सकता है। बहुत सारे लोग इस तरह से आकलन करें, भास्कर अखबार में तीन चार बार इसके बारे में छपा है। लेकिन मैं इसके बारे में अभी बहुत तरह के जो अलग, जैसा मैंने कहा, अलग अलग इलाकों की जो अलग तासीर है, वहाँ की के जातीय समीकरण अलग है, उन सब के बीच मैं एक ही चीज़ में बार बार मैंने देखा कि बीजेपी के सामने कांग्रेस की तरफ से ashok gehlot अपने दम पर बहुत मजबूती से लड़ते तो दिखे, लेकिन क्या उन योजनाओं के दम पर, जिन योजनाओं का को मुकाबला modi, Amit Shah, बीजेपी की मशीनरी, काडर, उन सब से करना है, और इन सब के बाद कांग्रेस की इंटरनल फाइटिंग जो सचिन के साथ ashok gehlot की रही, जिस पर जिस पर आ, कहें तो सीज फायर करने की कोशिश ashok gehlot या केंद्रीय आला कमान की तरफ से आखिरी दिनों में हुई कि आखिरी दिनों में सचिन पायलट पोस्टर बैनर में दिखने लगे। कायदे से अगर वो दो महीने, चार महीने, छः महीने पहले इस तरह से स्ट्रेटजी होती तो शायद तस्वीर कुछ दूसरी होती है, लेकिन दिखने लगे। लेकिन क्या वो दिखने भर से जो सचिन समर्थक गुज्जर नाराज थे, क्या वो कांग्रेस को वोट करेंगे क्या? मुझे इसमें संशय है। मैंने परसों भी मैंने कहा है कि जहां सचिन के समर्थक उम्मीदवार हैं, उम्मीदवार थे, जो सचिन के समर्थक विधायक थे, वहां तो गुज्जर ने वोट दिया, वहां सचिन ने कैंपेन भी किया। लेकिन जहां सचिन के विरोधी या गहलोत के खेमे के उम्मीदवार थे या गैर गुज्जर उम्मीदवार थे कांग्रेस के, वहां गुज्जर वोट कांग्रेस से कटा है, बीजेपी की तरफ से गया है, या तीसरी कोई पार्टी बीच में है वहां भी गया होगा। और यहां जब कांग्रेस बीजेपी की बात करते हैं तो तीसरी पार्टी के तीसरी पार्टी मतलब तीसरा कौन, जिसमें निर्दलीय भी मान लें, जिसमें हनुमान बेनीवाल की पार्टी भी मान लें, जिसमें आज़ाद समाज पार्टी भी मान लें, कोई डिस्टर्ब डिसरप्टर हो सकता है, कोई वोट काट सकता है, कोई जीत सकता है, आदिवासी पार्टी भी है। और राजस्थान में एक रिवाज रहा है, ये तो रहा ही तीस साल में कि रिवाज कि हर पाँच साल में सत्ता बदलने का। एक और रहा है राजस्थान में कि बीस से लेकर अट्ठाईस तक निर्दलीय और छोटी पार्टियों के उम्मीदवार जीत कर आते हैं। पिछली बार भी अगर देखेंगे निन्यानवे पर कांग्रेस अटकी, तिहत्तर पर बीजेपी अटकी, बाकी सारी सीट किसको गई? बीएसपी छह जीत गई जीत गई, हनुमान बेनीवाल तीन जीत गए, और छोटी छोटी पार्टियां जीत गई और निर्दलीय आ गए। और निर्दलीय और छोटी पार्टियों का रिकॉर्ड 25 से 28 30 हो जाता है राजस्थान में, 25 से तो ऊपर। तो ऐसी स्थितियां क्या इस बार भी बन रही है? क्योंकि बागी बहुत जगह चुनाव मैदान में थे, कांग्रेस की तरफ से भी बागी थे जिन्हें टिकट नहीं मिला, या जो दावेदार थे, वैसे बीजेपी की तरफ से बागी थे। हालांकि बागियों की तादाद बीजेपी के बागियों की ज़्यादा थी, जिन्हें हनुमान बेनीवाल ने टिकट दे दिया, कुछ को बीएसपी से टिकट मिल गया, कुछ और निर्दलीय लड़ गए। उन बागियों की भूमिका क्या होती है ये बहुत अहम है। तो ये जोड़ घटाव किए बगैर मैं जोड़ घटाव करके भी मतलब एक सौ निन्यानवे सीट का आंकड़ा मैं नहीं निकाल सकता। मेरे कहने का ये मतलब है कि इन सारे फैक्टर को फैक्टर इन किए बगैर, समझे बगैर बारीकी से, जो मैं नहीं समझ सकता एक सौ निन्यानवे सीट, मैं किसी नतीजे को का की घोषणा या ऐसा होने जा रहा करने से मैं बचता हूँ, यही बच रहा हूँ। मैं सिर्फ ये कर रहा हूँ कि जो लोग, जिन ऐसे भी लोग मिले जिन्हें लग रहा है बीजेपी 130-35 होगी, बीजेपी की तरफ से दावा भी है कि 130, 35, 40 का भी दावा बीजेपी के नेताओं की तरफ से किया जा रहा है व्यक्तिगत बातचीत में, मुझे उसकी गुंजाइश नहीं दिखती। वो होगा तो बड़ा सरप्राइज होगा कि बीजेपी वहां चली जाए, उसका मतलब कांग्रेस 60 पे जाएगी क्या या 55 पे जाएगी, मुझे वो नहीं दिखता है। क्योंकि मैं बार बार कहूँगा ashok gehlot बहुत मजबूती से चुनाव लड़े हैं और ashok gehlot लड़े मतलब सरकार की योजनाएं। छः आठ महीने दस महीने पहले की स्थिति, कोई भी दिल्ली से बैठकर यही कहता था कि बीजेपी एक सौ तीस पैंतीस जा सकती है, चालीस भी जा सकती है, कांग्रेस तो चालीस पहुंचना कांग्रेस के लिए मुश्किल होगा, लेकिन आज की तारीख में वो नहीं है। तो फिर क्या है, जैसा कि मैंने कहा कि राजस्थान के ज़्यादातर पत्रकार ये मान रहे हैं कि राजस्थान में बीजेपी की सरकार बन रही है। अब वो सरकार एक दो तीन पाँच नंबर से बहुमत का आंकड़ा पार करके बने या दस पंद्रह से बने, दो सौ की असेंबली है, एक सौ निन्यानवे पर अभी वोटिंग हुई है, एक सौ एक से बहुमत बन जाता है, मतलब सरकार बन जाती है। ऐसे भी लोग मान रहे हैं कि हो सकता है पंचानवे पर बीजेपी अटक जाए, हो सकता है अस्सी पर कांग्रेस अटक जाए, तब क्या होगा, फिर निर्दलियों की क्या भूमिका होगी, कौन किसके लोग हैं। तो बहुत तरह की कॉन्स्पिरेसी थ्योरी भी राजस्थान में बातचीत में चल रही है। बातचीत में कॉन्स्पिरेसी थ्योरी क्या है, अब ये कॉन्स्पिरेसी थ्योरी मैं कह रहा हूँ, ऐसी जो चर्चाएं होती है, बहुत सारे लोग कहेंगे कि देखिए वसुंधरा भी नहीं चाहती है कि बीजेपी की सरकार बने। वसुंधरा के साथ जिस ढंग से केंद्रीय नेतृत्व ने बीजेपी ने इतने सालों तक किया, आखिरी वक्त तक उनके साथ जिस तरह से वसुंधरा को किनारे रखा गया, पहली लिस्ट तक में किनारे रखा गया, दूसरी में उनके लोग ज़्यादा आए और वहाँ से फिर वसुंधरा आई जो, लेकिन फुल फॉर्म में फिर भी नहीं थी। तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि वसुंधरा भी नहीं चाहती हैं कि बीजेपी की सरकार बने, मतलब बीजेपी सौ से आंकड़ा पार कर जाए, क्योंकि उन्हें लगता है कि ऐसा लोग करें। मैं कह रहा हूँ कॉन्स्पिरेसी थ्योरी जो बाजार में चीज़ें तैरती है कि एक सौ दस बीस बीजेपी आ गई तो फिर वसुंधरा को मुख्यमंत्री बनाना केंद्रीय नेतृत्व के लिए मुफीद नहीं होगा, कोई भी मुख्यमंत्री बन सकता है, उनको बेटे को विरासत सौंपनी है। दुष्यंत सिंह जो लगातार दो हज़ार चार के बाद से सांसद बने, वसुंधरा के बेटे, तो वसुंधरा अपने बेटे का भविष्य सुरक्षित करना चाहेंगे। एक बार उन्होंने कहा भी था कि अब मैं रिटायर, संन्यास ले सकती हूँ या रिटायर हो सकते हैं, ऐसा कुछ। तो बहुत सारे लोग ये थ्योरी दे रहे हैं कि वसुंधरा के लिए भी अच्छा यही होगा कि बीजेपी अटके कम पर, बहुमत से कम पर। बहुत सारे लोग ये थ्योरी दे रहे हैं, मैं नहीं जानता इन सब थ्योरी का। सचिन को लेकर कि सचिन भी नहीं चाहते सरकार बने। बहुत सारे लोग कहते हैं दो हज़ार अठारह में ashok gehlot ने भी ऐसी बिसात बिछाई थी कि सौ का आंकड़ा पार न करे ताकि जोड़ घटाव करके वही सरकार बने। तो ये सब कहानियां बाजार में चलती है, इन कहानियों में हकीकत क्या है, फसाना क्या है, मैं नहीं जानता। लेकिन मैं कहने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि मैं भी बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ उन तमाम सीटों की जिन सीटों पर मुझे लग रहा था नेक टू नेक है, जिन सीटों पर लग रहा था कि कांग्रेस ने मजबूती से फाइट दी है।
अब चाहे तारानगर हो, जहां के राजेंद्र सिंह राठौर जो नेता विपक्ष वहां से चुनाव लड़ रहे हैं, वहां से नरेंद्र बुडानिया कांग्रेस के उम्मीदवार उनके सामने हैं। अब वो मजबूती से लड़ते हुए दिखे थे मुझे जब पंद्रह दिन पहले गया था मैं तारानगर, शायद लगभग पंद्रह सत्रह दिन पहले। वैसे कई सीटें, balaknath का क्या होने वाला है, वहाँ एक तीसरा कोना बीच में आया। इमरान खान जो कांग्रेस से उम्मीदवार हैं, बसपा का टिकट लेने के बाद आखिर में कांग्रेस में आ गए, वहाँ मुस्लिम पोलराइजेशन है। पोखरण में क्या होगा, तो उसमें भी लोगों की दिलचस्पी। पोखरण में देख रहा हूँ मैं, वोटिंग जो है सतासी फीसदी पोखरण में वोटिंग हुई है। तो इन सारे फैक्टर को अभी जोड़ना, अब जैसे दो चीज़ें हैं, एक आसान सी परिभाषा क्या होती है कि वोटिंग अगर ज़्यादा हुई तो विपक्ष के लिए फ़ायदा है, वोटिंग कम हुई तो सत्ता के लिए फ़ायदा है। मतदान बढ़ने से विपक्षी पार्टियों का फ़ायदा, ये एक कैलकुलेशन भास्कर ने किया। तो अब मैं देख रहा हूँ कि आज ही शायद भास्कर ने छापा है, गहलोत, धारीवाल, कल्ला और बीडी कल्ला और ममता भूपेश जो मंत्री हैं गहलोत सरकार में, की सीटों पर वोटिंग घटी। जाट और मेघवाल और भाया हैं एक पॉलिटिशियन, उनके सीटों पर बढ़ा, वोटिंग बढ़ी। तो इसका क्या मतलब हुआ? अब इसमें है कि ashok gehlot से लेकर बीडी कल्ला, शांति धारीवाल, महेंद्रजीत सिंह, शाले मोहम्मद, इन सब की सीटों पर वोटिंग घटी है। तो कॉन्ट्राडिक्शन भी है। ये जो एजम्पशन है, ये जो आकलन है, उस आकलन में भी कॉन्ट्राडिक्शन है। उस कॉन्ट्राडिक्शन का तोड़ क्या है? अब उस तोड़ का कहाँ लोकल लेवल पर कौन से फैक्टर आए, या प्रधानमंत्री modi की पूरी मशीनरी जिस ढंग से इस चुनाव को ध्रुवीकरण की तरफ लाने की कोशिश कर रही थी, फ्री फ्री वीज कहकर शुरू में modi जिस गहलोत या ऐसी सरकारों की योजनाओं का माखौल उड़ाते रहे, वही प्रधानमंत्री modi की पार्टी ने वहाँ 500 के सिलेंडर के मुकाबले साढ़े चार सौ के सिलेंडर का ऐलान कर दिया, तो गहलोत ने अगले दिन 400 के, के सिलेंडर का ऐलान किया। ये बहुत सारे सवाल ऐसे ऐसे बीजेपी का जो रिएक्शन था, नी जर्क रिएक्शन, उसको देखकर ये लग रहा था कि बेचैनी बीजेपी में है, परेशानी बीजेपी में है। उतना आसान बीजेपी इस लड़ाई को मानती तो इस तरह से साढ़े चार सौ के सिलेंडर के पोस्टर नहीं लग जाते। भाई आपको बाकी राज्य भी आपके हैं, वहाँ साढ़े चार सौ का सिलेंडर दे रहे हैं क्या? केंद्र सरकार तय कर दे कि देश में साढ़े चार सौ का सिलेंडर देंगे, लेकिन जाकर राजस्थान में पोस्टर बैनर तुरंत आता है। उसके बाद जिस तरह से मैंने बार बार कहा ध्रुवीकरण, कन्हैयालाल का जिक्र, जिस ढंग से शोभा यात्रा नहीं निकलने दी जा रही उसका जिक्र, राजेश पायलट और उनके बेटे के साथ कथित नाइंसाफियों का जिक्र, गुर्जर वोट का जिक्र, ये सब modi अगर कर रहे हैं तो इसका मतलब आखिरी मौके कोई भी modi नहीं छोड़ना चाह रहे थे। ये तभी होता है जब खदबदाहट और बेचैनी होती है। इन बेचैनियों का ही नतीजा है कि नैरेटिव में बीजेपी के पास अगर देखें तो सिर्फ हमलावर या ashok gehlot का जवाब देने के अलावा बीजेपी उस कैंपेन में फ्रंट से लीड नहीं कर रही थी। अखबारों में, पोस्टर में और बैनर में भी ashok gehlot ने modi स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स में काम किया। सब जगह पटा पड़ा था, अखबार के विज्ञापन, शहर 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 बैनर पोस्टर। तो लड़ाई तो लड़ी, अब इस लड़ाई में होने क्या वाला है? तो इसलिए मैंने कहा कि हम भी इसका भी इंतज़ार करेंगे कि इस जो तीन तारीख को जो नतीजा आएगा, हालांकि कल ये भी होगा कि एग्जिट पोल, कल नहीं परसों तीस तारीख को एग्जिट पोल आएगा, उससे कुछ पता चलेगा। उसके बाद बात आती है छत्तीसगढ़, एमपी, राजस्थान। मैं एमपी बहुत छोटे से हिस्से में गया। अगर एमपी इतना बड़ा एमपी है, उसमें सिर्फ ग्वालियर रोज जाकर कुछ आकलन उस तीन इलाकों में जाकर नहीं पूरे एमपी का किया जा सकता है। लेकिन इन जनरल बहुत सारे लोग जो पत्रकार हैं, जो एनालिस्ट हैं, जो विश्लेषक हैं, सर्वे जितने आए उन सब में एमपी में कांग्रेस को बढ़त दिख रही है कि कांग्रेस को बढ़त है। 230 की असेंबली, 116 में कांग्रेस की सरकार बन सकती है। पिछली बार भी 114 कांग्रेस को मिली थी। राजस्थान में एक और फैक्टर था इंटरेस्टिंग, पिछली बार आधे फी, आधा फीसदी वोट ही सिर्फ कांग्रेस को ज़्यादा था, लेकिन सीटों में तिहत्तर और निन्यानवे, मतलब 26 सीटों का फासला था। तो इसका मतलब आधे परसेंट से 26 सीटों का फासला पिछली बार था और बीजेपी सत्ता में रह के बाहर जाकर भी तिहत्तर सीटें ले आई थी। खैर, तो राष्ट्र एमपी में लोग ऐसा मानते हैं कि कांग्रेस को एज है, कितना है, कितना जाने वाला है, ये तो फिर अब एग्जिट पोल से कुछ दिशा दिखेगी। ऐसे बहुत सारे लोग मानते हैं कि छत्तीसगढ़, मैं गया नहीं, कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को एज है, पिछली बार से कांग्रेस की सीटें कम होगी, इस बार बीजेपी की सीटें बढ़ेगी, बट एज कांग्रेस को है, ऐसा छत्तीसगढ़ को ले, लोग लेकर मानते हैं। तेलंगाना बहुत आम है, जहां 119 सीटें हैं शायद, पिछली बार अट्ठासी जीती थी आ, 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 इस ये जो बीआरएस बन गई टीआरएस, और इस बार क्या होगा, तो जिस ढंग से कांग्रेस ने जोर लगाया हुआ है, जो रैलियां हैं, जो सभाएं हैं, जो भीड़ है, उसकी तस्वीरें ऐसी इस बात की तस्दीक कर रही है कि कांग्रेस बहुत मजबूती से चुनाव लड़ रही है। बीजेपी कांग्रेस और टीआरएस या बीआरएस कहें उसके बीच में नहीं है। तो क्या होने वाला है, अब वोटिंग भी अभी नहीं हुई है तो पता चलेगा, लेकिन कांग्रेस बहुत मजबूत है। कांग्रेस नेताओं का दावा है कि हम सरकार बना लेंगे। अब क्या होगा इसके बारे में कुछ कहना मुश्किल है। कांग्रेस के नेताओं का कहना, मैं गया नहीं हूँ तो मैं कोई आकलन भी नहीं कर सकता, जहाँ गया हूँ वहीं कन्फ्यूजन जब हो जाता है। तो फिलहाल चूंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि आपको क्या लगता है, तो मुझे यही लगता है जो मैंने कहा। मैं कोई नंबर से बचना चाहता हूँ, बहुत आसान काम होता है बोल देना कि इसकी आंधी चल रही है चाहे उसकी आंधी चल रही है। आ, मैं फिर कहूँगा जो लोग 20 साल से किसी स्टेट में हैं उनके लिए आसान होता है, वो समझते भी होंगे। आ, मैं मेरी समझ बहुत सीमित हो जाती है क्योंकि कम वक्त के लिए आप कम हिस्सों में गए, आ, वो इतना बड़ा स्टेट है दो सौ सीटों का और वहाँ बीस सीट पर जाकर बाकी का आकलन कैसे करेंगे। तो इसलिए आ, मैंने आ, मैं वोटिंग के दिन भी उसके बाद भी मैंने देखा कि बहुत सारे लोग Twitter पर यहाँ वहाँ कोई कांग्रेस को अपार बहुमत दिलवा रहा है, कांग्रेस की आंधी चला रहा है, कोई बीजेपी की आंधी चला रहा है, कोई बीजेपी को जिता रहा है। लेकिन जो संजीदा लोग हैं वो अभी अपने नंबर को रोज़ जांच परख रहे हैं और बहुत सारे लोग नेक टू नेक के करीब मान रहे हैं। नेक टू नेक मतलब कोई कह रहा है कि अस्सी पचासी हो सकता है कांग्रेस मिले, पंचानवे बीजेपी चला जाए, कोई कह रहा है कि पचासी नब्बे के बीच कांग्रेस हो और उतना ही के आसपास बीजेपी हो, बीच में पंद्रह निर्दलीय हो। कोई कह रहा है कि कांग्रेस सत्तर के आसपास है, बीजेपी एक सौ दस के पास पहुंच सकती है, बाकी फिर निर्दलीय और तीसरी पार्टी मतलब बीएसपी, हनुमान बेनीवाल आदिवासी पार्टी आ जाए समाज। ये सारे कैलकुलेशन मेरे लिए बिना 190 सीटों, 199 सीटें माफ़ करिए, को समझे मेरे लिए थोड़ा करना मुश्किल है, क्योंकि मैंने कहा कि वहाँ का ट्रेंड अलग अलग इलाके अलग ढंग से रिस्पॉन्ड करते हैं। किसी इलाके में मीणा अलग ढंग से रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, सवाई माधोपुर में दो मीणा ही लड़ रहे हैं, किरोड़ीलाल मीणा, दो मीणा लड़ रहे हैं, मतलब किरोड़ीलाल मीणा बड़े नेता हैं, उनके सामने दानिश अबरार हैं जो कांग्रेस सरकार में मंत्री हैं, लेकिन बीच में एक आशा मीणा है, कितने वोट काट लेती हैं। मुरारी लाल मीणा दौसा में लड़ रहे हैं, उनका मुकाबला शंकर शर्मा से है जो बीजेपी की तरफ से पहले विधायक रहे, वहाँ मीणा अलग है। तो अलग अलग जगह प्लस एक कैलकुलेशन ये हो रहा है कि मान लो गुजर वोट अगर नहीं मिला, कम मिला, मतलब नहीं मिला से मतलब कम मिला इस बार पिछली बार की तुलना में, तो क्या मीणा वोट और माली वोट, माली इसलिए कि ashok gehlot माली हैं, सैनी, कुशवाहा, शाक्य, ये उनके सरनेम होते हैं, तो क्या ये वोट कॉम्पनसेट करेगा कांग्रेस को, ये भी बात है। तो ये सारे इफ एंड बट में मामला पूरा फंसा हुआ है। फंसे हुए में मैं सिर्फ एक ही बात कहूँगा कि ashok gehlot, अगर पिछली बार 2013 की बात करें, 21 सीट पर कांग्रेस सिमट गई थी, 21 सीट, शर्मनाक हार, 10% सीट मिली थी। इस बार कांग्रेस मजबूती से लड़ी है, लेकिन वो मजबूती कांग्रेस को कहाँ पहुंचाएगी, बीजेपी को कहाँ पहुंचाएगी, इसके लिए मैं भी इंतजार करूंगा तीन तारीख के नतीजों का। फिलहाल इस वीडियो को खत, को ख़त्म करते हैं, क्योंकि मैं मानता हूं कि क्रेडिबिलिटी बहुत अहम है। मैं कुछ भी जब मैं ही कंफर्म नहीं हूं सीटों को लेकर एग्जैक्टली क्या होने वाला है, दिशा कुछ हो सकती है, लेकिन वो दिशा कहाँ जा रही है, क्या फासला है, उसको लेकर अगर मैं ही कंफ्यूज हूँ तो मैं कोई ऐसी बात आप लोगों तक कहने से बचता हूँ, क्योंकि जो होगा दूध का दूध तीन तारीख को हो जाएगा। तो फिलहाल इंतज़ार करते हैं तीन तारीख का। नमस्कार। और एग्जिट पोल का उसके पहले। नमस्कार।